देखो क्या लिख रहा है कि जो मुख्य पादप होता है, जो मुख्य पादप होता है वो स्पोरोफाइट होता है, अर्थात द्विगुणित होता है। हमने सीख लिया है, आज ही सीखा है कि स्पोरोफाइट का मतलब ही क्या होता है, द्विगुणित। इसका मतलब कि ये द्विगुणित है, बीजाणु उद्भिद है, नाम बीजाणु उद्भिद है, तो ये क्या पैदा करेगा, ये बीजाणु पैदा करेगा। और बीजाणु इसमें जनन किससे होगा, बीजाणु के द्वारा होगा। यस और नो। जब हम बीजाणु को देखने जाते हैं तो पता चलता है कि अधिकांशतः, अधिकांशतः जो टेरिडोफाइट हैं वो कैसे होते हैं, समबीजाणु। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत महत्वपूर्ण है ये वाला पॉइंट। अधिकांशतः जो हैं वो कैसे हैं, समबीजाणु, अर्थात इसमें एक प्रकार के बीजाणु बनते हैं अधिकांशतः के अंदर। कहां पे बच्चे, अधिकांशतः के अंदर। लेकिन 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 भैया इसको फाइव स्टार दे रहा हूं, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। मोस्टली के अंदर तो होमोस्पोरस प्रॉपर्टी है एक जैसे, लेकिन कुछ अपवाद रूप से कुछ टेरिडोफाइट कैसे होते हैं, हेटेरोस्पोरस होते हैं। ये बड़े इंपॉर्टेंट बात है। अर्थात जन्म के समय इसमें दो प्रकार के बीजाणु बनते हैं, एक जो संरचना में छोटे होंगे उन्हें लघु बीजाणु बोलेंगे, माइक्रोस्पोर बोलेंगे। एक वो जो संरचना में बड़े हैं उन्हें हम मेगास्पोर बोलेंगे, जो पाया जाता है आपके सैल्विनिया, सेलाजिनेला, एजोला और मार्सेलिया में। यहां पे ये उदाहरण के साथ साथ याद रख लेना कि कहां पे हेटेरोस्पोरी पाई जाती है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है हेटेरोस्पोरी वाला क्वेश्चन। क्लियर? अब देखिए यहां पे आपको दिखाया गया है इनका जीवन चक्र। यहां पे मुख्य प्लांट मेन पादप कैसा है, हमने क्या सीखा, इसका मुख्य पादप कैसा है, मेन प्लांट है स्पोरोफाइट, द्विगुणित, यस और नो, द्विगुणित है तो कंफर्म है कि इसके ऊपर इसकी जो संरचना है वो विभेदित है, इसमें जड़ तना पत्तियां पाई जा रही हैं। पत्तियां दो प्रकार की, जिन पत्तियों के ऊपर जननांग वाले स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, जिनके ऊपर जननांग वाली संरचनाएं पाई जाती हैं, उन पत्तियों को हम बोलने लगते हैं स्पोरोफिल। जिनकी, जिन पत्तियों के अंदर यह क्षमता होती है कि वो बीजाणु उत्पन्न करें, उन्हें क्या बोल देते हैं, स्पोरोफिल। हमने ये भी बात कर लिया कि भाई संरचना के हिसाब से स्पोरोफिल दो प्रकार के हो सकते हैं। अगर ये बड़ी बड़ी पत्तियों पे है तो माइक्रो सॉरी मेगा स्पोरोफिल, छोटी पत्तियों पे है तो माइक्रोस्पोरोफिल। और इस स्पोरोफिल्स के अंदर क्या पाए जाते हैं, स्पोरेंजिया पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं बच्चे, स्पोरेंजिया। जिस स्पोरेंजिया में पाई जाती हैं स्पोर मदर सेल्स। क्या पाई जाती हैं, स्पोर मदर सेल्स, बीजाणु मातृ कोशिकाएं। और इन बीजाणु मातृ कोशिकाओं से अगर स्पोर बनेगा तो पादप कैसा है, बताना जरा, पादप कैसा है, टू एन। स्पोर बनाना है, स्पोरिक मियोसिस।
स्पोरिक मियोसिस, स्पोर बनाने के लिए मियोसिस हुआ, स्पोर बनेगा एन, मियोसिस हो रहा है ना, हटाओ इसको, एन बना, एन से ये प्लांट बना गैमीटोफाइट, जिसे जो गैमीटोफाइट बनता है उसे बोलते हैं प्रोथैलस। क्या बोलते हैं? हार्ट शेप का प्रोथैलस बनता है। और इसी प्रोथैलस के ऊपर इसके अंदर फिर से स्त्रीधानी और पुंधानी बनेगा, जो आपस में यहाँ पे फिर से यहाँ पे एक और एक और एंथ्रोजॉइड बनाएंगे, जो पानी की मदद से फ्यूज होके जाइगोट बना के फिर से टू एन वाला संरचना शुरू करेंगे। जाइगोट से एम्ब्रायो बनेगा, हाँ एम्ब्रायो पाए जाते हैं, एम्ब्रायो के डेवलपमेंट से मेन प्लांट बन जाएगा। और इस तरीके से इसके अंदर चलती है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। लेकिन यहां पे एक खास बात है, ब्रायोफाइटा में आपने पढ़ा था कि जो स्पोरोफाइट बना था वो स्पोरोफाइट के अंदर उसके पास खुद का लवक नहीं था, तो वो अपने भोजन के लिए उसी गैमीटोफाइट के ऊपर डिपेंडेंट था। यहां पे ऐसा कुछ नहीं है, ये बोलता है कि भाई स्पोरोफाइट मैं अकेला मैं मेन बन रहा हूं, गैमीटोफाइट बोलता है मैं भी ग्रीन हूं, फोटोसिंथेटिक हूं, मैं अपना काम कर लूंगा। वो अब ये दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं। चलिए एक संरचना और दिखाते हैं उसी की। क्या बोल रहे हैं, हमने बोला भैया ये लो मेन प्लांट क्या है, मेन प्लांट हो गया स्पोरोफाइट। और देख रहे हो स्पोरोफाइट में आपको प्रॉपर जड़ तना पत्तियां सब दिख रही हैं, दिख रही बच्चे। हमने क्या बोला कि जिन पत्तियों के ऊपर जिन पत्तियों के ऊपर स्पोर को, बीजाणु को पैदा करने के लिए संरचनाएं पाई जाएंगी, उन्हें हम पत्तियों को बोलने लगेंगे क्या, स्पोरोफिल। क्या बोल देते हैं, स्पोरोफिल। ये लिख दिया हमने स्पोरोफिल। स्पोरोफिल का संरचना दिखाया गया है। स्पोरोफिल के ऊपर पाए जाते हैं स्पोरेंजिया, बीजाणुधानी, स्पोरेंजिया, यस और नो। और इन स्पोरेंजिया जो है वो ग्रुप में पाए जाते हैं तो सोरस बोल देते हैं, ठीक है, हमने पढ़ रखा है, कोन या स्ट्रॉबिलाई बनाते हैं, ऐसा संरचना भी पढ़ रखा है। यहाँ पे इनके सोरस के अंदर, यहाँ पे इनके बीजाणुधानी में क्या होती है, स्पोर मदर सेल होगी, और स्पोर मदर सेल के अंदर मियोसिस होके क्या बनेंगे, स्पोर। देखो यहां तक की जो संरचना शुरू हुई है, यहां से टू एन से दिखाया है, और यहां मियोसिस होने तक, यहां तक ये टू एन संरचना है। लेकिन एक बार मियोसिस हुई, जाइगो सॉरी स्पोर बना एन, स्पोर जर्मिनेट होगा जमीन के अंदर, और ये बनता है क्या, गैमेटोफाइट, जिसे क्या बोल रहे हैं, हार्ट के जैसा ग्रीन है, मल्टीसेलुलर है, फोटोसिंथेटिक है। इंपॉर्टेंट, ये दिख रहा है आपको, ये ग्रीन कलर का दिख रहा है, ग्रीन मतलब इसके पास कलर है, मल्टीसेलुलर है, बहुकोशिकीय है और क्या है ये? फोटोसिंथेटिक, अपना खाना खुद बनाता है। तो जब इस प्रकार का गैमेटोफाइट बना यहाँ पे, इस गैमेटोफाइट के ऊपर अब दो संरचनाएं लगी, एक बोल दिया आपने आर्चिगोनिया, एक बोल दिया एंथेरिडिया। इन दोनों संरचनाओं से एंथेरोजॉइड और एग बना जो फ्यूज होके जाइगोट बनाएगा और द्विगुणित फिर से शुरू होगा। यानी अगर आपने जीवन कथा देख ली तो क्या पता चला आपको, क्या पता चला, जरा देखिए। आपको पता चला कि अगर मैं गैमेटोफाइट को देखता हूं, स्पोरोफाइट तो बड़ा क्लियर है इसमें, गैमेटोफाइट अस्पष्ट है, छोटा है, बहुकोशिकीय है, अभी अभी पढ़ाया। गैमेटोफाइट कैसा है? इनकॉन्स्पिकुअस, थोड़ी देर का, छोटा, मतलब छोटा सा बहुकोशिकीय संरचना है, स्वतंत्र है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है, यह स्वतंत्र है क्योंकि ये क्या है, अपना खाना बना सकता है। मेनली कैसा होगा ये? प्रकाश संश्लेषी, असंवहनी है और इसी पे दोनों संरचनाएं बनी हैं, इसलिए ये भी कैसा होता है, उभयलिंगी। इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं हम लोग प्रोथैलस। इसे क्या बोलते हैं बेटा? प्रोथैलस। जो मेन इसकी बॉडी बनाएगा उसके पहले का जो थैलस जैसे संरचना है, इसे बोलते हैं प्रोथैलस। ये है इसका, इसका मतलब टेरिडोफाइट का गैमेटोफाइट।